सबको जय मसीह की। आपका मेरे channel Jesus on the cross में स्वागत है। प्रभु आप सबको आशीष करे। आज का वचन शुरू करने से पहले हम सब मिलकर पहले एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे। आइए हम मिलकर करें। धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह सुंदर समय के लिए। प्रभु मैं अपने आप को प्रभु और देखने वाले हर एक व्यक्ति को तेरे हाथों में सौंपती हूँ। पवित्र आत्मा बोलने वाला तेरा आत्मा हूँ, मैं ना हूँ मेरे प्रभु। और सच में पिता आज का वचन प्रभु सबके हृदय में प्रभु कार्य करे प्रभु, और सबके जीवनों को बदले। hallelujah प्रभु। और सबके जीवनों में प्रभु जो भी दुख तकलीफ और परेशानियां हैं प्रभु, जो बीमारियां मेरे पिता परमेश्वर, तू कार्य करना मेरे पिता परमेश्वर, सबको छूना और चंगा करना प्रभु यीशु मसीह के नाम में प्रभु। ये वचन सबके लिए आशीष का कारण बने। इस प्रार्थना को प्रभु यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। धन्यवाद। आज हम पढ़ेंगे भजन संहिता 50 का 14 और 15। परमेश्वर के लिए हम सब क्या बलिदान दे सकते हैं, आज हम इस विषय में बात करना चाहेंगे। बहुत से लोग जब हम प्रभु यीशु मसीह में विश्वास में आते, उससे पहले तो हम बहुत से बलिदान परमेश्वर के लिए देते जिनको हम अपने भगवान समझते थे, उनके लिए हम बहुत सारे बलिदान देते थे। हम कभी कुछ करते थे, कभी कुछ चढ़ाते थे, कभी फ्रूट्स चढ़ाते थे, कभी फूल चढ़ाते थे, ठीक है। और जैसे पुराने नियम में भी बहुत सारी चीज़ें, जब हम प्रभु यीशु मसीह में भी विश्वास करते हैं तो हम पुराना नियम भी उठाकर देखते हैं, तो उसमें भी बहुत सारे बलिदान हैं जो लोग परमेश्वर को चढ़ाते थे। कोई बलि करता था, पशु की बलि चढ़ाते थे, कोई परमेश्वर को क्या कहते, बहुत सारी चीज़ें ऐसे बलिदान के रूप में चढ़ाई जाती थी। पर आज जब हम लोग जब प्रभु यीशु मसीह में विश्वास लेकर आते हैं, उसके बाद क्या ऐसा बलिदान है जो हमारे परमेश्वर यीशु को भाएगा। hallelujah. आज हम परमेश्वर के वचन से देखते हैं कि जैसे परमेश्वर का वचन कहता है, परमेश्वर को धन्यवाद ही का बलिदान चढ़ा और परम प्रधान के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर, और संकट के दिन मुझे पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। hallelujah. यहाँ पर वचन देखिए क्या कह रहा है आप सबसे। इस वचन की गहराई को आज मैं आप पे प्रकट करना चाहूंगी। आज तक आपने वचन सुना होगा कि संकट में मुझे पुकार, मैं तेरी सुनूंगा, तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। पर परमेश्वर उससे पहले हमसे क्या चाहता है, यहाँ पर हम भजन संहिता के 15 से पहले 14 वचन में देखेंगे परमेश्वर क्या कहना चाह रहा है आप सबको। परमेश्वर कहना चाहता है, परमेश्वर को धन्यवाद का ही बलिदान चढ़ा और परम प्रधान के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर, और संकट में के दिन मुझे पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। hallelujah.
तो इस वचन के में परमेश्वर ने कितनी सुंदर बात हम सबसे कही है, क्योंकि ये वचन परमेश्वर ने उस वक्त मुझे दिया था जब मैं एक बहुत बड़ी चिंता में थी अपने जीवन की, जब मेरे जीवन में बहुत सारी ऐसी बातें थी जिन्हें मैं परमेश्वर के सामने रख नहीं पा रही थी और कह नहीं पा रही थी, क्योंकि उनका उत्तर अभी तक नहीं आया था। तब परमेश्वर ने इस वचन को, मैंने आगे भी कई बारी पढ़ा, पर जब मैंने उस दिन इस वचन को पढ़ा तो परमेश्वर ने इतनी बड़ी बात मुझ पे प्रकट करी। वो बात जो मैं आज आप सबके सामने प्रकट करना चाहती हूँ, क्योंकि परमेश्वर कह रहा है मुझे संकट में पुकार, मैं तुझे छुड़ाऊंगा, तू मेरी महिमा करने पाएगा। पर उससे पहले वचन में कह रहा है परमेश्वर को धन्यवाद का ही बलिदान चढ़ा और परम प्रधान के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर और संकट के दिन मुझे पुकार, मैं तेरी, मैं तेरी सुनूंगा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और तू मेरी महिमा करने पाएगा। hallelujah. आपको एक बात बताना चाहती हूँ, बहुत ज्यादा मतलब इस बात के अंदर आप जाओगे तो आप समझ सकोगे कि हमें क्या करना है, हमें परमेश्वर के को कैसे खुश करना है। परमेश्वर हमसे कोई नहीं कह रहा कि ये पशु बलि कर दो या तुम मेरे लिए ये चढ़ा दो या वो चढ़ा दो, वो खरीद कर ले आओ। परमेश्वर कह रहा है मुझे ये सब नहीं चाहिए। परमेश्वर हमसे क्या चाहता है? परमेश्वर कहता है कि तू अपने जीवन की हर परिस्थिति में मुझे धन्यवाद दे। तो आज हमें क्या करना है? आज हमें अपने जीवन की हर परिस्थिति में प्रभु को सिर्फ धन्यवाद देना है। हमने उससे ज्यादा परमेश्वर हमसे कुछ नहीं चाहता, क्योंकि जब हम परमेश्वर धन्यवाद देंगे तो इससे परमेश्वर हमसे खुश होगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन हमें साफ कह रहा है। हम क्या करते हैं कि जब हमारे जीवन में बहुत सारी परिस्थितियां ऐसी आ जाती है, दुख आ जाती है, तकलीफें आ जाती है, बीमारियां आ जाती है, हम क्या करते हैं? हम कुड़कुड़ाने लगते हैं हमारी समस्याओं में, हमारी बीमारियों में। उस वक्त परमेश्वर का आत्मा क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि संकट में मुझे पुकार, पर पुकारने से पहला काम, पहले हमें क्या काम करना है उस बारे में हमें परमेश्वर ने बताया यहाँ पर कि हमें क्या करना है। हमें परमेश्वर को हर परिस्थिति में धन्यवाद देना है। मैं क्या करती थी, मेरे जीवन में कई बार ऐसी परिस्थितियां आती थी, मैं पूछ लेती थी ऐसा क्यों हो रहा है, ये काम खत्म नहीं हो रहा, ये हो नहीं रहा, ये बीमारी नहीं जा रही, ये नहीं बन रहा, वो नहीं बन रहा। ऐसे बहुत सारे मतलब मेरे मन में सवाल आते थे और मैं कुड़कुड़ा भी देती थी, कभी कभी किसी को बोल देती थी, कभी किसी को बोल देती थी। कोई पूछता था क्या हाल है, कैसे है, मतलब तेरे, तेरे मम्मा कैसे है, या तेरे पापा कैसे है, या तू कैसी है, या जीवन की कोई भी ऐसी परिस्थिति में जब मुझसे, तो उस टाइम पे मैं क्या करती थी, मैं अपनी परिस्थितियों को बोल देती थी कि हाँ मेरे जीवन में मतलब कुछ भी ठीक नहीं है। मैं कुड़कुड़ा देती थी कि परमेश्वर कुछ नहीं कर रहा है, कुछ ही नहीं कर सकता है। तो हो हुआ क्या, उससे किसी का कुछ नहीं गया, उससे मेरा ही टाइम बढ़ता गया। इजरायली लोगों ने भी क्या किया, यहाँ पर परमेश्वर का आत्मा आपसे कहना चाहता है कि जब इजरायलियों को परमेश्वर ने मिस्र से बाहर निकाला था, उन्होंने भी क्या करा, उन्होंने परमेश्वर के इतने बड़े अद्भुत कार्यों को देखा, उन्होंने अपनी आंखों से देखा परमेश्वर ने कैसे लाल समुद्र को दो भागों में विभाजित कर दिया, उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि कैसे परमेश्वर उन्हें मिस्र से निकाल कर ले आया बाहर। तब भी वो उस उस रास्ते में जब वो निकाल कर लेकर आया तब भी वो कुड़कुड़ा रहे थे, पानी नहीं मिला कुड़कुड़ाए, रोटी नहीं मिली कुड़कुड़ाए। और हुआ क्या, उसमें से कुछ थोड़े ही थे जो कनान देश में पहुंचे, और वो जो चा-, जो सफर था वो च-, कितने साल निकल गए, चालीस साल निकल, निकल गए उस जंगल से बाहर आने में। hallelujah. तो आज परमेश्वर का आत्मा भी आपसे यही कहना चाहता है कि हमें हर परिस्थिति में परमेश्वर को सिर्फ धन्य-, धन्यवाद देना है, क्योंकि जब हम परमेश्वर को धन्यवाद देंगे, क्योंकि परमेश्वर ये कह रहा है कि परमेश्वर को धन्यवाद का ही बलिदान चढ़ा और वो खुश होंगे इससे। तो होगा क्या, जब हम अपनी परिस्थिति के लिए, आज अगर हमारे जीवन में बीमारी है तो हम कहेंगे परमेश्वर मुझे पूरा विश्वास है कि ये बीमारी yeshu के नाम में जा रही है, ये बीमारी yeshu के कोड़े खाने से जा रही है, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। hallelujah. मेरी ये समस्या yeshu के नाम में जा रही है, मैं धन्यवाद देता हूँ। वो अपनी हर परिस्थिति में जब हम कुड़कुड़ाना बंद करेंगे, फिर परमेश्वर को अपने उस संकट में पुकारेंगे, तो सच में परमेश्वर हमारी सुनेगा और हमें छुड़ाएगा और हम प्रभु की महिमा करने पाएंगे। hallelujah. परमेश्वर के वचन में आपने ये बातें तो सुनी होगी कि संकट में मुझे पुकार, पर परमेश्वर चाहता है कि अपने जीवन की हर परिस्थिति में, चाहे वो दुख हो, चाहे वो बीमारी हो, चाहे वो कर्जा हो, चाहे वो कंगाली हो, चाहे वो कलेश हो, चाहे कोई भी विपत्ति हो, चाहे तुम कैसी भी परिस्थिति में हो, परमेश्वर कह रहा है तुम हर परिस्थिति में मुझे धन्यवाद दो, क्योंकि सबसे बड़ा बलिदान यीशु मसीह में आने के बाद क्या है। परमेश्वर कह रहा है मेरे सामने कोई बलि का बकरा मुझे मत लेकर आओ, क्योंकि मैं तेरे पापों के लिए क्रूस पर मर चुका हूं, मैंने सब कुछ पूरा कर दिया हूं, मैंने एक निष्पाप मेमना बने बलि दे दी हुई है। hallelujah. परमेश्वर का आत्मा आज आप सब लोगों से ये बात करना चाहता है, वो लोग जो मुझे देख रहे हैं, जो इस वक्त चिंता में है, जो इस वक्त परेशानी में है, hallelujah, जिनके घर में कोई भी, कोई भी सुख नहीं है, जो हर वक्त टूटे हुए, जो ये सोच रहे कि कोई yeshu नहीं है। hallelujah. अगर वो होता तो मुझे छुड़ाता, अगर वो होता तो ये बीमारी चले जाती, अगर वो होता तो ये कर्जा चला जाता, वो होता तो कंगाली चली जाती। आज आपके दुखों का कारण, आज आपकी बीमारी का कारण yeshu नहीं है, आप खुद हो। hallelujah. क्योंकि आप अपनी जीवन की परिस्थितियों से निराश होकर परमेश्वर को हमेशा क्या करते हो, धन्यवाद नहीं देते। आप परमेश्वर को क्या बोलते हो, कुड़कुड़ाते हो कि तूने मेरे लिए क्या किया, अगर तू होता तो मेरे लिए ये करता, अगर तू होता तो मेरे लिए ये करता। यही गलती इजरायलियों ने करी। चालीस दिन का सफर, चालीस साल लग गए। hallelujah. वो भटकते रहे, कई नाश हो गए। प्रभु के अद्भुत चमत्कारों को देखा, परमेश्वर ने उन्हें खिलाया, परमेश्वर ने उन्हें पिलाया और प्रभु ने उन, उन सब जरूरतों को उनकी पूरी करा जो उन्होंने दी। फिर भी अद्भुत चमत्कारों को देखने के बाद भी hallelujah उन्होंने परमेश्वर को धन्यवाद नहीं दिया, अविश्वास किया। hallelujah. उससे किसी का क्या गया, उससे परमेश्वर का कुछ नहीं गया, उससे उनका खुद का गया। उन्होंने जो, जो काम आज होना था, एक महीने में होना था, वो एक साल लग गए। hallelujah. जो काम एक साल में होना था उसमें तीन साल लग गए। hallelujah.
इन सब इन सब के पीछे कौन कारण है? इस सब के पीछे तुम्हारा अविश्वास, तुम्हारा कुड़कुड़ाना। तो आज परमेश्वर का आत्मा आपसे कह रहा है कि परमेश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ा दे, परम प्रधान के लिए अपनी मनतें पूरी कर दे और फिर देख, संकट चाहे कोई भी हो, चाहे वो तेरा कर्जा हो, चाहे वो तेरी कंगाली हो, चाहे तेरी बीमारी हो, चाहे कोई भी कलेश हो, चाहे कोई भी विपत्ति हो, तू मुझे पुकार, तू बोल परमेश्वर, हाँ मैं विश्वास करता हूँ कि तू मेरे लिए करेगा। hallelujah. तू मेरे लिए करेगा क्योंकि तू मेरा पिता है, तू जीवित परमेश्वर है, तू मुझे इस विपत्ति में बाहर निकालेगा। सच में मेरे जीवन की ऐसी परिस्थितियां जिसमें मैं टूट गई, जिसमें मेरे पास कोई व्यक्ति नहीं था, जिसमें मेरे पास मेरा जिंदा खुदा था, मैंने कहा मेरा परमेश्वर मुझे बचाएगा। hallelujah. दाऊद ने देखो प्रार्थनाएं करी अपनी विपत्ति के समय। आप भजन संहिता के उठाकर देख लो, उसने हमेशा परमेश्वर को क्या बोला? उसने परमेश्वर को अपनी विपत्ति के समय भी बोला कि तू मुझे छुड़ाएगा, तू मुझे खींच कर बाहर निकालेगा। ये उसका विश्वास था और प्रभु ने उसके विश्वास के अनुसार किया। hallelujah. तो आज हम देखते हैं कि यीशु मसीह को देख लेते हैं। यीशु मसीह ने क्या किया? कम रोटी और मछली को लिया और परमेश्वर के सामने कहा प्रभु तेरा धन्यवाद। वो बढ़ गई, कितने हजार लोगों को उन्होंने खिला दिया, कितना बड़ा चमत्कार हुआ। आज आप लोग अगर घटी में है, कंगाली में, अगर आपके पास खाने को रोटी नहीं है, वो जो भी रोटी है उस चार रोटी पे धन्यवाद दो और देखो कैसे हर दिन परमेश्वर उस रोटी को बढ़ाता चला जाएगा। अगर कोई बीमारी है, उस बीमारी पर हाथ रख के कहो ये बीमारी यीशु के नाम में जा रही है, कैसे वो बीमारी यीशु के नाम में नहीं जाएगी। मैंने अपने जीवन में खुद महसूस किया, मेरे शरीर के अंदर भी एक ऐसी बीमारी थी, जब मैंने उस पर हाथ रखकर रोज प्रार्थना करी, मैंने गोलियां खाना बंद कर दी, परमेश्वर ने उस बीमारी से मुझे निजात दिलाया। hallelujah. क्योंकि ये परमेश्वर की दया थी, ये परमेश्वर का अनुग्रह था, क्योंकि मेरा विश्वास प्रभु यीशु मसीह पर था। hallelujah, ना कि किसी इंसान पर। hallelujah. आज परमेश्वर का आत्मा आपको ये कहना चाहता है कि निराश मत हो, मत ये सोचो कि मैं नहीं देख रहा, मैं देख रहा हूं, मैं सुन रहा हूं, मैं सब कुछ जानता हूं। तुम दुखी हो, तुम विलाप में हो, तुम कर्जे में हो, तुम कंगाली में हो, पर तुम अपने मनों को फिराओ, अपनी जुबान को संभालो, क्योंकि परमेश्वर के वचन में लिखा है जीभ के वश में जन्म और मृत्यु है, जो उसे काम में लाना जानता है वो उसके मुंह के फल को भोगेगा। hallelujah. तो आज परमेश्वर क्या चाहता है कि तू अपने लिए परमेश्वर के को मुंह से क्या दे सकता है? सबसे बड़ा बलिदान हम क्या दे सकते हैं? देखो परमेश्वर ने हमें कितना आसान रास्ता दिया है, धन्यवाद। आज हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, हम हम वेले बैठे होते हैं, हम घर में बैठे होते हैं, हम नौकरी पे होते हैं या कहीं भी होते हैं, हम व्यर्थ की बातों में, हम चुगली, निंदा, बैर भाव, ढा, लड़ाई झगड़ा, यही बातें हमारे जीवन का आधार हो गया है। बैठ के हम किसी के साथ किसी की निंदा कर देते हैं, किसी की बुराई कर देते हैं, यहाँ तक कि इवन कोई और ना मिले तो हम परमेश्वर की बुराई करने बैठ जाते हैं कि परमेश्वर हमारे लिए कुछ नहीं करता।
उस वक्त हमें क्या करना चाहिए? परमेश्वर को धन्यवाद देना चाहिए। आज हमारे पास दो हाथ है, दो आंखें है, दो पैर है, हमें इसके लिए धन्यवाद देना चाहिए। आज अगर तुम लोगों के पास घर है तो घर के लिए धन्यवाद दो, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास घर नहीं है, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास हाथ नहीं है, जिसके पास पैर नहीं है, जिसके पास एक वक्त की रोटी का खाना नहीं है। hallelujah. जब हम अपने पास की सभी आशीषों के लिए प्रभु को दिल से धन्यवाद देना सीख जाएंगे, उस दिन आप परमेश्वर को पुकारिए, क्योंकि जब हम धन्यवाद देते हैं और धन्यवाद देने के बाद परमेश्वर को संकट में पुकारते हैं, वो हमारी सुनता है और हमें छुड़ाता है और हम उसकी महिमा करने पाते हैं। hallelujah. तो आज मैं आपको यही कहना चाहूंगी, आपने परमेश्वर का एक वचन बाइबल में लिखा हुआ है, थिस्सलुनीकियों में पांच के में देख सकते हैं आप। मैं आपको बताती हूँ कहाँ पर ये वचन है। hallelujah. इसमें देखिए ये लिखा है, थिस्सलुनीकियों में है पांच का सोलह में, सदा आनंदित रहो, निरंतर प्रार्थना में लगे रहो, हर बात में धन्यवाद करो, क्योंकि तुम्हारे लिए मसीह यीशु में परमेश्वर की यही इच्छा है। परमेश्वर क्या कहना चाह रहे हैं आप सबसे? परमेश्वर यहाँ पर यही कहना चाह रहे हैं कि हर बात में परमेश्वर का धन्यवाद करो, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह में तुम्हारी यही इच्छा है। इससे बढ़कर प्रभु तुमसे कुछ नहीं चाहते। परमेश्वर कहता है बस मुझे धन्यवाद दो। hallelujah. अब आपको कोई बलि नहीं करने की जरूरत, सिर्फ परमेश्वर को धन्यवाद देना है अपनी हर परिस्थिति में, और फिर परमेश्वर के सामने जाना है दीन और नम्र होकर कि हाँ मेरे प्रभु, मैं जानता हूँ कि तू मुझे इस परिस्थिति से बाहर निकालेगा। hallelujah. ना कि ये कहना कि प्रभु तू मुझे नहीं निकालेगा, तू कुछ नहीं कर सकता। hallelujah. जब ऐ-, ऐसे प्रार्थना करोगे तो परमेश्वर आपके लिए कुछ नहीं करेगा। तो आज मैंने आपको सबसे बड़ा बलिदान बता दिया है। आपने हर पल प्रभु को क्या दे सकते हो? चलते फिरते, उठते बैठते, काम करते हुए सिर्फ आप प्रभु को क्या दे सकते हो? आप परमेश्वर को सिर्फ धन्यवाद दे सकते हो। आज आपके जीवन में हो सकता है ऐसी परिस्थिति हो, आपको लगता हो कि मैं इससे बाहर नहीं आ सकता, आप सिर्फ एक बार उस परिस्थिति के लिए पूरे मन से धन्यवाद देना शुरू करें और विश्वास करें कि पिता इसमें कार्य करेंगे। चाहे वो परिस्थिति जितनी मर्जी बड़ी हो, चाहे वो परिस्थिति आज आपको लाल समुद्र जैसी लग रही हो, क्या आपको लग रहा हो कि अब कोई इसमें रास्ता नहीं बनेगा, पर सच में ये परमेश्वर को ये जो बलिदान है धन्यवाद का, जब आप उसे चढ़ाओगे तो वो परिस्थिति लाल समुद्र की तरह दो भाग हो जाएगी और सच में उस समस्या को आप अपने जीवन में देखोगे नहीं। उस बीमारी को जब आपको लग रहा होगा कि ये बीमारी इतनी बड़ी है, hallelujah, आप जब उस बीमारी के लिए बोलना शुरू करोगे कि धन्यवाद ये बीमारी जा रही है यीशु के नाम में, सच में वो बीमारी आपके जीवन से दूर हो जाएगी। hallelujah. जब आप बोलना शुरू करोगे ये कर्जा यीशु के नाम में जा रहा है, मैं प्रभु तेरा धन्यवाद करता हूं कि ये कर्जा मेरे ऊपर नहीं रहेगा, ये कर्जा चले जाएगा, और सच में वो कर्जा आपके जीवन से दूर हो जाएगा। hallelujah.
तो अब आपसे परमेश्वर का आत्मा सिर्फ यही कहना चाहता है कि अपने आप से, इधर उधर लोगों से कुड़कुड़ाना बंद करो, बातें करना बंद करो, मेरे पास आओ, हाथों को उठाओ और परमेश्वर को dhanyawad ka balidaan चढ़ा दो। hallelujah. क्योंकि मैं, अगर तुम मेरे को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाओगे, मेरे लिए अपनी मन्नतों को पूरी करोगे, फिर मुझे संकट में पुकारोगे कि हाँ प्रभु ये मेरा संकट है, देख मेरे पिता मैं तुझे पुकारता हूँ, मुझे इस संकट से बाहर निकाल। परमेश्वर आपको जरूर इस संकट से बाहर निकालेगा। hallelujah. आप देख सकते हो कि पौलुस ने भी अपने जीवन की हर परिस्थिति में परमेश्वर को धन्यवाद करा, चाहे वो जितनी बड़ी मुश्किल के अंदर था। hallelujah. इसी प्रकार से यीशु मसीह ने भी जब जब बड़े बड़े चमत्कार करे, जब मुर्दा लाजर को जिंदा करा, उस वक्त भी उन्होंने प्रभु को धन्यवाद दिया और परमेश्वर को कहा कि मैं जानता हूँ पिता कि तू मेरी सुनता है, मैं तुझे धन्यवाद देता हूँ। और आज परमेश्वर का आत्मा आप सबसे ये कहना चाहता है कि सच में हमें अपनी हर परिस्थिति में परमेश्वर को धन्यवाद देने वाला हो जाना चाहिए। आप जब भजन संहिता 50 पढ़ोगे, उसमें इससे पहले परमेश्वर के आत्मा ने कहा है कि मुझे कोई पशु नहीं चाहिए, क्या पशु मैंने नहीं बनाए, क्या ये चीजें सारी मेरी बनाई हुई नहीं है। hallelujah. परमेश्वर का आत्मा आप सबसे यही कहना चाहता है कि तू क्या दे सकता है मुझे, तू क्या ला सकता है, क्या मैंने तुझे नहीं बनाया, क्या ये सब चीजें मैंने नहीं बनाई जो दिन रात तू मुझे चढ़ाता है। hallelujah. मुझे सिर्फ तेरा धन्यवाद चाहिए, धन्यवाद चाहिए कि तू मुझे धन्यवाद दे क्योंकि मैंने तुझे उद्धार दिया। hallelujah. आज तू मेरे नाम को जाना है, इससे बड़ी आशीष तेरे लिए क्या है कि तू जीवित खुदा को जानता है। hallelujah. जीवित खुदा के कलाम को तू पढ़ना शुरू कर, तेरे जीवन का हर बंधन टूट जाएगा। और आज परमेश्वर का वचन यही कहना चाहता है कि अगर हम अपने जीवन में यीशु मसीह को, अपने पिता परमेश्वर को खुश करना चाहते हैं, तो उसके लिए सिर्फ हम एक बलिदान दे, वो है धन्यवाद। hallelujah. तो आ, मुझे पूरा विश्वास है कि आज का वचन आपके जीवन में अद्भुत कार्य करेगा और बहुतों की छुड़ौती का कारण बनकर सामने प्रकट होगा। hallelujah. जैसे मैंने इस वचन के द्वारा अपने जीवन में बहुत आशीष पाई है, क्योंकि मेरे जीवन की बहुत सी ऐसी परिस्थितियां थी जिसमें मेरे जीवन का संकट खत्म नहीं हो रहा था, क्योंकि मैं उस संकट में कुड़कुड़ा रही थी। hallelujah. पर जिस दिन से मैंने परमेश्वर को धन्यवाद देना शुरू करा, इजरायलियों की तरह मैंने कुड़कुड़ाया नहीं। hallelujah. दाऊद की तरह परमेश्वर को धन्यवाद दिया, पौलुस की तरह धन्यवाद दिया, अपनी हर परिस्थिति में धन्यवाद देना शुरू करा। उठते बैठते चलते फिरते जब मुझे लगा कि ये परिस्थितियां मुश्किल हो रही है, अगर कोई व्यक्ति जैसे ऑफिस में जा रहा है, उसके वहां पर कोई व्यक्ति उसे तंग कर रहा है, आज परमेश्वर का आत्मा ये कह रहा है उस व्यक्ति के लिए सिर्फ तू धन्यवाद देना शुरू कर कि ये मेरे साथ अच्छा व्यवहार करना शुरू हो रहा है। कैसे वो व्यक्ति आपसे नहीं बदलता। hallelujah. कैसा उसका व्यवहार आपके प्रति नहीं बदलता, बस शर्त यह है कि आपने उसे माफ करना है, आपने बदला नहीं लेना। hallelujah.
आपने उसके लिए धन्यवाद देना है। अगर आपके जीवन में कोई भी काम ऐसा है जो रुका हुआ है, hallelujah, जो आगे नहीं बढ़ पा रहा है, तो आपने सिर्फ धन्यवाद देना है, धन्यवाद देना है और ये प्रार्थना करनी है कि ये रुकावटें धन्यवाद यीशु मसीह आप दूर कर रहे हैं, और सच में वो रुकावटें दूर हो जाएगी। hallelujah. तो आज मेरी आप सबसे सिर्फ यही गुजारिश है, अपने जीवन को रोते हुए पीटते हुए गुजारने से अच्छा ये है, कुड़कुड़ाने से अच्छा ये है कि होगा कि अगर आप कुड़कुड़ाओगे तो टाइम बढ़ता चला जाएगा, वो परिस्थिति बढ़ती चली जाएगी, वो बीमारी बढ़ती चली जाएगी, वो कर्जा बढ़ता चला जाएगा। जब आप और कुछ नहीं कर सकते तो सिर्फ परमेश्वर को धन्यवाद दे दो। क्योंकि मैंने ये पाया है, अगर हम कुड़कुड़ा के क्यों अपने आप को दुख दे रहे, क्यों परमेश्वर को दुख दे रहे, क्योंकि हमारे पास कोई और रास्ता ही नहीं है। तो क्यों ना हम सब आज से ये अपने आप से, अपने जीवन से एक वायदा करें कि हम हर परिस्थिति में परमेश्वर को धन्यवाद देंगे। कुड़कुड़ाने से तुम्हारी समस्या का हल नहीं निकलेगा मेरे भाई बहनों। कोई भी बीमारी तुम्हें छोड़कर नहीं जाएगी। hallelujah. कोई भी कर्जा तुम्हें छोड़कर नहीं जाएगा, कोई भी दुख तुमसे दूर नहीं होगा। कुड़कुड़ाने से क्या होगा? ये मेडिकल साइंस भी कहती है कि जब तुम कुड़कुड़ाते हो, जब चिंता करते हो, तो तुम्हारे शरीर में कितनी ज्यादा बीमारियां उत्पन्न होती है। तुम अपने शरीर को और ज्यादा बीमार कर लोगे और क्या होगा, मेडिकली अनफिट हो जाओगे, वो अलग बात है। hallelujah. अपने परमेश्वर के सामने भी तुम किसी भी तरह के किसी भी स्थान में तुम नहीं आओगे। hallelujah. क्योंकि परमेश्वर की सिर्फ तुमसे एक इच्छा है, प्रभु यीशु मसीह में हर बात का धन्यवाद करो। तो परमेश्वर ने बाइबल में कितनी बार बोला है, हर बात में धन्यवाद करो। परमेश्वर का आत्मा हमेशा कहता है कि प्रभु में सदा आनंदित रहो, निरंतर प्रार्थना में लगे रहो, हर बात में धन्यवाद करो। hallelujah. तो आज हमें क्या करना है, बस हमें एक छोटा सा काम करना है, हमें कोई बड़ा काम नहीं करना, हमें कोई भी फूल लेकर नहीं चढ़ाने। hallelujah. हमारे परमेश्वर के सामने हमें कोई भी बकरी लेकर नहीं चलानी। hallelujah. हमें कोई भी कुछ नहीं चढ़ाना। hallelujah. हमें सिर्फ परमेश्वर को क्या देना है, सबसे बड़ा बलिदान धन्यवाद। hallelujah. कि प्रभु तू ये कर रहा है, मैं जानता हूं। आप सोचिए कितना आसान है, हम एक पास्टर के पास जाते हैं, दूसरे पास्टर के पास जाते हैं कि हमारे लिए प्रार्थना कर दो, हमारे लिए प्रार्थना कर दो, हमारा ये काम नहीं हो रहा। वो तो प्रार्थना कर देते हैं, पर क्या आप अपना काम करते हो घर में जाकर? नहीं करते। hallelujah. आप क्या करते हो, प्रार्थना करने के बाद फिर अविश्वास की बातें करते हो और धन्यवाद नहीं देते। एक बार विश्वास तो करो कि परमेश्वर वो तुम्हारे लिए काम कर रहा है। पास्टर ने तो अपना काम कर दिया, पर आप अपना काम नहीं करते हो, इसीलिए आप उन परिस्थितियों में घिरे रहते हो। hallelujah. तो आज से परमेश्वर को सिर्फ धन्यवाद देना शुरू करो, देखो कैसे तुम्हारा जीवन बदलता है। hallelujah. कैसे परिस्थितियां बदलती है। hallelujah. और सच में प्रभु यीशु मसीह इस वचन के द्वारा आप सबको आशीषित करेंगे। आप इस छोटे के शब्द का प्रयोग अपने घर के दीवारों पर लिखकर लगा दो। अगर आपको याद नहीं रहता, आप जब भी गुड़गुड़ाने लगे, आप ऐसा काम करो, ये धन्यवाद को अपने पूरे कमरे में लिखकर लगा दो, ताकि अगर आपके दिमाग में कुछ बुरा आने भी लगे तो आपको सामने लिखा दिखे, धन्यवाद yeshu. hallelujah.
तुम्हारा पिता तुमसे कुछ नहीं चाहता, वो चाहता है कि तुम उन पे विश्वास रखो। क्योंकि जब हम किसी को थैंक यू कहते हैं, आप देखो अगर कोई तुम्हारे लिए कोई काम करता है, जब तुम उसे आगे से थैंक यू कहते हो तुम्हें कितना अच्छा लगता है। hallelujah. हाँ, अगर आज परमेश्वर आपके लिए काम नहीं भी कर रहा, जब आप उसे धन्यवाद देना शुरू करोगे, उन्हें लगेगा कि मेरा बच्चा मुझसे कितना प्यार करता है, मैंने इसके लिए ये काम नहीं भी किया फिर भी ये मुझे धन्यवाद दे रहा है, कोई नहीं, मैं इसके लिए काम कर दूंगा। hallelujah. सच में मेरी बात को सुनो, मैं आपको बहुत प्यार से और बहुत दिल से परमेश्वर के वचन से बात कर बता रही हूँ, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि आप सब उनको धन्यवाद करो। मैंने काफी दिनों से सोचा, प्रभु से पूछा कि मैं आप लोगों से क्या बात करूं, क्या बताना चाहूं। मैंने देखा कि जो परमेश्वर ने मुझे सबसे बड़ी बात सिखाई, परमेश्वर का आत्मा मेरे जीवन की परिस्थितियों में मुझे बताता था कि परमेश्वर को धन्यवाद दे, धन्यवाद दे। निरंतर मेरे कानों में एक आवाज आती रहती थी, परमेश्वर को धन्यवाद दे, धन्यवाद दे। मुझे लगता था कि ये कौन है जो मुझे कह रहा है धन्यवाद दे, धन्यवाद दे। पर जब मैं उस टाइम पे इतना बाइबल भी नहीं पढ़ती थी, पर जब मैंने बाइबल को उठा के पढ़ना शुरू करा तो मुझे पता चला कि ये परमेश्वर का पवित्र आत्मा था जो मुझसे हर घड़ी मेरी परिस्थितियों में, मैं उन दुखों के बारे में बैठकर सोचती रहती थी, उन चिंताओं के बारे में सोचती रहती थी, पर मेरे मन के अंदर से एक छोटी सी धीमी सी आवाज आती थी, परमेश्वर को धन्यवाद दे, धन्यवाद दे, धन्यवाद दे। मैंने जब वो देना शुरू करा तो मेरा ध्यान उन परिस्थितियों से हट गया। hallelujah. और वो परिस्थितियां अपने आप ही मेरे जीवन की बदल गई। hallelujah. और आज मुझे लगता है कि वो इतनी मुश्किल परिस्थितियों से मैं कैसे बाहर आ पाई, सिर्फ वो धन्यवाद के द्वारा। आज अगर आपके जीवन में ऐसा कोई समय चल रहा है, कई बार ऐसा होता है कि हम ऐसी परिस्थिति में होते हैं, हमसे प्रार्थना भी नहीं होती, हम क्या प्रार्थना करें हमें सूझता नहीं है। कई बार हमारा कोई अपना हॉस्पिटल में होता है, दुख और बीमारी में होता है, कोई ब-, व्यक्ति ऐसी स्थिति में होता है, हमसे प्रार्थना नहीं होती, हम उस टाइम टूटे हुए होते हैं, हमें लगता है कि हम किससे प्रार्थना करवाए, नहीं प्रार्थना हो रही, कुछ नहीं होता। बस सिर्फ आप उस वक्त एक काम करो, सिर्फ अपने मुंह से अपनी परिस्थिति के लिए धन्यवाद बोल दो, सिर्फ उस व्यक्ति के लिए, उस सपने के लिए धन्यवाद बोल दो कि परमेश्वर तो उसके जीवन में काम करेगा, मैं जानता हूँ कि ये ठीक हो जाएगा, मेरा पिता ठीक हो जाएगा, मेरी बहन ठीक हो जाएगी, मेरी माँ ठीक हो जाएगी, मेरा बेटा ठीक हो जाएगा। प्रभु मैं जानती हूँ क्योंकि तू विश्वास योग्य है, अगर मैं विश्वास योग्य नहीं भी तू विश्वास योग्य है। ऐसा विश्वास प्रभु आप लोगों से चाहते हैं। वो चाहते हैं मेरे बच्चे मत कुड़कुड़ा, मैं तेरे लिए सब कुछ पूरा करूंगा, संकट में मुझे पुकार, देख मैं तेरी सुनूंगा, मैं तुझे छुड़ाऊंगा और सच में तू मेरी महिमा करने पाएगा। सच में परमेश्वर ने मेरे जीवन की ऐसी परिस्थितियों में मुझे बाहर निकाला है जहां मुझे लगा कि अब मैं गई, अब मैं डूब गई। hallelujah.
परमेश्वर ने वहां से ऐसे बाहर निकाल दिया जो लगा कि एकदम ही आसानी से हो गया। hallelujah. सच में ये धन्यवाद हमारे लिए वो शब्द है जिसका प्रयोग करके हम जीवन की हर कठिन परिस्थिति से बाहर आ सकते हैं और हमारे मन को, हमारे प्राण आत्मा को इतनी शांति मिलती है। और सच में जब हम शांत होंगे तो जीवन का हर मुश्किल पड़ाव हमारे लिए आसान हो जाएगा। hallelujah. सच में आज का वचन आप सबके जीवन में अद्भुत कार्य करेगा और मैं विश्वास करती हूँ कि बहुत से लोगों से आज परमेश्वर की आत्मा ने बात करी है। hallelujah. आज से अब अपनी प्रार्थनाओं को बदलोगे, आज से अपनी प्रार्थनाओं में सिर्फ धन्यवाद दोगे प्रभु को अपनी परिस्थितियों के लिए, कुड़कुड़ाना बंद करोगे, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर वो परमेश्वर है जिसने लाल समुद्र को दो भागों में विभाजित करा है। hallelujah. क्योंकि देख सकते हो आप शद्रक मेशक अबेद के विश्वास को। hallelujah. कैसे परमेश्वर ने उन्हें बल्दी गुफा से बाहर निकाला। आप देख सकते हो आपका परमेश्वर वो है जिसने दानियल को शेरों के मुंह से बाहर निकाला, क्योंकि वो भी धन्यवादी हृदय था। वो जानता था कि उसका परमेश्वर शेरों के मुंह से उसे बाहर निकालेगा। अगर वो विश्वास ना करता होता, धन्यवादी हृदय देने वाला ना होता, तो वो उसी टाइम रो पड़ता, पर वो तो पूरे मन से, पूरे विश्वास से गुफा में गया, क्योंकि उसे पता था कि उसका परमेश्वर शेरों के मुंह को भी बंद कर देगा। hallelujah. शद्रक मेशक अबेद को भी विश्वास था कि उसका परमेश्वर उन्हें बचाएगा। और hallelujah, और क्या हुआ, परमेश्वर ने उन्हें बाहर निकाला। hallelujah. आज से अपनी हर परिस्थिति के लिए आज से धन्यवाद देना शुरू करो। hallelujah. पौलुस सिलास ने भी यही किया, अपनी हर परिस्थिति में परमेश्वर को धन्यवाद दिया। जेल में भी उन्होंने प्रभु की स्तुति आराधना करी और जेल हिल गई। hallelujah. परमेश्वर चाहते हैं कि हम अपने होठों से परमेश्वर को धन्यवाद का बलिदान चढ़ाए। जीवन का हर संकट में प्रभु आपको छुड़ाएंगे और आप के, आपको छुड़ाकर आप उसके नाम की महिमा करने पाएंगे। hallelujah. आपको हर परिस्थिति में छुड़ाएंगे। मैं धन्यवाद देती हूँ और विश्वास करती हूँ कि आज के वचन से सबके जीवन बदलेंगे और सबके जीवन में कार्य होगा और ये वचन आपको एक नए मोड़ पर लेकर आएगा और एक नया बदलाव आपके जीवन में आप देखने पाएंगे। hallelujah. सबको जय मसीह की। फिर से एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ आपको मिलते हैं। तब तक सबको जय मसीह की।